नमस्कार, मैं आपका ज्योतिषी मोहन जी नक्षत्रवाणी चैनल से माता तारा को प्रणाम करते हुए, अपने गुरु को प्रणाम करते हुए आप सबों का बहुत बहुत नमन। राशिफल के श्रृंखला में आज चार फरवरी दो हज़ार बाईस दिन शुक्रवार, माघ मास शुक्ल पक्ष चतुर्थी तिथि, नक्षत्र पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र रहेंगे तीन बज के अंठावन मिनट यानी तीन अट्ठावन पी एम तक। उपरांत उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र का आगमन हो जाएगा, जिसके स्वामी शनिदेव हैं। चंद्रमा कुंभ राशि में रहेंगे दस बज के तीन मिनट तक और दस बज के तीन मिनट के बाद चंद्रदेव चले जाएंगे मीन राशि में। तो आइए आज का राशिफल शुरू करें। सबसे पहले मेष राशि। चंद्रदेव दस बज के तीन मिनट तक आपके एकादश स्थान में रहेंगे और दस बज के तीन मिनट सुबह के बाद चंद्रमा चले जाएंगे आपके द्वादश स्थान में, मीन राशि में। तो दस बज के तीन मिनट तक का समय आपके लिए काफ़ी अच्छा समय है। दस बज के तीन मिनट के बाद चंद्रदेव चले जाएंगे आपके द्वादश स्थान में। तो दस बज के तीन मिनट सुबह के बाद किसी भी तरह की यात्रा आपको न करनी है। यात्रा में काफ़ी जोखिम होगा और यात्रा में सफलता नहीं मिलेगी। तो दस बज के तीन मिनट के बाद किसी तरह का यात्रा न करें। ग्यारह बज के एक मिनट से लेके बारह बज के पच्चीस मिनट तक आपके लिए समय बहुत ही अच्छा है। आय भाव और भाग्य भाव का बहुत ही खूबसूरत संगम हो रहा है, तो आय की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। आय में भाग्य भी आपके साथ देंगे। तो ग्यारह बज के एक मिनट से लेके बारह बज के पच्चीस मिनट तक आपके हर बिगड़े काम बनेंगे। पैसे का भी अच्छा लेन देन होगा, पैसे के भी आगमन अच्छे होंगे। लेकिन चंद्रदेव बारहवें में बैठे हुए हैं तो खर्च की अधिकता आपको रहेगी, तो खर्च की अधिकता से बचें। बारह बज के पच्चीस मिनट से लेके तीन बज के अंठावन मिनट तक का समय, ये भी समय आपके लिए काफ़ी अच्छा है। आय भाव का संबंध सीधे हो रहा है आपके धन भाव से, तो धन में पैसे को संचित करेंगे, अच्छे अच्छे काम करेंगे। राहु आपके धन भाव में बैठे हुए हैं जो सूर्य के नक्षत्र में है। सूर्य आपके दसम में बैठे हुए हैं। सरकारी नौकरी करने वाले को काफ़ी लाभ मिलेगा, प्रशासन में काम करने वाले को काफ़ी लाभ मिलेगा। जो व्यक्ति डॉक्टर हैं, जो व्यक्ति सर्जन है विशेष करके, उन्हें काफ़ी लाभ मिलने वाला है आपको बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर तीन बज के अंठावन मिनट तक। तो दिन तो बड़ा ही शानदार है। बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर तीन बज के अंठावन मिनट तक। तीन बज के अंठावन मिनट के बाद चंद्रमा चले जाएंगे उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में, जिसके स्वामी शनि देव हैं।
और shani आपके कर्म भाव में बैठे हुए हैं, तो आपके कर्म ही आपके भाग्य विधाता होंगे। जितने कर्म करेंगे उससे ज्यादा फायदा होगा, लेकिन अच्छे कर्म में। तो तीन बज के अंठावन मिनट से लेकर सात बज के पांच मिनट तक का समय आपके लिए काफी अच्छा समय है। काम धाम की स्थिति काफी अच्छी रहेगी और आय भी होगा, लेकिन आपके मेहनत से, आप जितना मेहनत करेंगे काम धाम की स्थिति उसी तरह से अच्छी होगी आपकी। सात बज के पैंतालीस मिनट के बाद भी समय आपका काफ़ी अच्छा रहेगा। सात बज के पैंतालीस मिनट से लेकर रात्रि तक समय आपका काफ़ी अच्छा रहेगा। बुद्धि काफ़ी तेज काम करेंगे आपके, पराक्रम आपका काफ़ी बढ़ा हुआ रहेगा, हर काम पराक्रम से करेंगे। तो चंद्रमा बारहवें में है आपके, तो किसी भी तरह की यात्रा ना करनी है आपको। दिन शुक्रवार है, आज के दिन श्री सुक्तम का ही पाठ करें आप, काफी लाभ होगा, दिन आपका शुभ हो। वृषभ राशि, चंद्रदेव आपके एकादश स्थान में बैठे हुए हैं, लेकिन दस बज के तीन मिनट तक चंद्रमा आपके दसम स्थान में रहेंगे। दस बज के तीन मिनट सुबह के बाद चंद्रमा आपके एकादश स्थान में चले जाएंगे। बहुत ही शानदार समय होगा आपका। चंद्रदेव बृहस्पति के ही नक्षत्र में है। बृहस्पति आपकी kundli में दसम स्थान में बैठे हुए हैं, तो दसम स्थान और एकादश स्थान का बहुत ही खूबसूरत संगम हो रहा है। काम आपके काफी बनेंगे और हर काम से आपको लाभ होने की स्थिति प्रबल है। यहां ध्यान देने की बात है कि बृहस्पति देव राहु के नक्षत्र में है, तो बृहस्पति देव राहु के नक्षत्र में है, राहु भी बैठे हुए हैं आपके लग्न में, तो काफी फुर्तीले रहेंगे आप, काम धाम में काफी धुनी रहेंगे, काफी धुन से काम करेंगे। लेकिन यहां थोड़ी सी दिक्कत होगी कि आप किसी की बात को नहीं मानेंगे, बड़े बुजुर्ग की बात को भी आप इग्नोर करेंगे और अपनी करने की सोचेंगे। ग्यारह बज के एक मिनट से लेकर बारह बज के पच्चीस मिनट तक का समय आपके लिए अच्छा नहीं है। लेकिन अगर आप विदेशों से काम करते हैं तो आपके लिए समय काफी अच्छा होगा। अगर आप जमीन जायदाद का काम करते हैं, रियल एस्टेट के बिजनेस में हैं, तो समय आपके लिए अच्छा नहीं है। ये समय विशेष करके ग्यारह बज के एक मिनट से लेकर बारह बज के पच्चीस मिनट तक का समय आप संयम से निकालें। बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर तीन बज के अंठावन मिनट तक का समय अच्छा समय है आपका। हर काम को अच्छी तरह से अंजाम देंगे आप, लेकिन बड़े बुजुर्गों की बात को मानने से इनकार करेंगे। कोई भी अच्छा सलाह देगा तो जल्द नहीं मानेंगे, तो लोगों की सलाह को माने तो ज़्यादा अच्छा होगा आपके लिए।
तीन बज के अंठावन मिनट से चंद्रमा चले जाएंगे शनि के नक्षत्र में। तीन बज के अंठावन यानी three fifty eight P M के बाद चंद्रमा शनि के नक्षत्र में चले जाएंगे और शनि आपकी kundli में भाग्य भाव में बैठे हुए हैं। तो तीन बज के अंठावन मिनट के बाद पराक्रम भी आपका काफी बढ़ा हुआ रहेगा, भाग्य भी काफी बढ़ा हुआ रहेगा, भाग्य के सहारे बहुत सारे काम करेंगे। शनि भी चंद्रमा के ही नक्षत्र में है और चंद्रमा आपके एकादश में बैठे हुए हैं, तो भाग्य भाव और आय भाव का बड़ा ही अद्भुत संयोग रहेगा। हर काम बनेंगे। विशेष करके जो दवा का काम करते हैं उन्हें काफी लाभ होने की संभावना है। जो व्यक्ति सर्जन है, जो व्यक्ति डॉक्टर हैं, उन्हें भी काफी लाभ होगा आज के दिन। प्रशासन में काम करने वाले को उनका भाग्य काफी साथ देगा, उनका पराक्रम काफी बढ़ा हुआ रहेगा इस समय। दाम्पत्य जीवन से थोड़ी परेशानी की संभावनाएं बनती हैं। केतु बैठे हुए हैं सप्तम स्थान पर और केतु भी आपकी kundli में, मतलब कि केतु गोचर में शनि के ही नक्षत्र में है, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन पार्टनर से लाभ भी होगा आपको। तीन बज के अंठावन मिनट से लेकर सात बज के पैंतालीस मिनट रात्रि तक का समय भाग काफी प्रबल रहेगा आपका। आय की स्थिति अच्छी रहेगी, आपके मेहनत का हर परिणाम मिलेगा आपको। शेयर सट्टा लॉटरी से भी आपको फायदा होगा। तो दिन आज आपका बहुत ही शानदार है। आज के दिन आप शिवलिंग पर दही, दूध, मध और उजला तिल चढ़ाते हुए शिवालय में ही बैठकर श्री सूक्तम का पाठ करें। अगर श्री सूक्तम का पाठ करने में कोई परेशानी है आपको तो गुप्त नवरात्रा भी चल रहे हैं, आप दुर्गा सप्तशती के इस मंत्र का जाप करें। विद्यावंतम यशस्वंतम लक्ष्मीवंतम जन्म कुरु रूपम देहि जयम देहि यशो देहि दिशो जहि। विद्यावंतम यशस्वंतम लक्ष्मीवंतम जन्म कुरु रूपम देहि जयम देहि यशो देहि दिशो जहि। शरणागत दीनार्थ परित्राण प्रायणे सर्वशार्ति हरे देवी नारायणी नमस्तुते। काफी लाभ होगा, दिन आपका शुभ हो। मिथुन राशि, चंद्रदेव दस बज के तीन मिनट तक कुंभ राशि में रहेंगे, जो आपके भाग्य भाव की राशि है। बृहस्पति के साथ बैठे हुए रहेंगे, अच्छा समय है आपका। दस बज के तीन मिनट सुबह के बाद चंद्रदेव चले जाएंगे मीन राशि में, जो आपके कर्म भाव की राशि है। और कर्म भाव के स्वामी बृहस्पति देव अपने भाव से बाढ़ में, लेकिन भाग्य भाव में बैठे हुए हैं। चंद्रमा बृहस्पति के ही नक्षत्र में है, तो भाग्य भाव और कर्म भाव का अच्छा संगम है।
भाग्य साथ देगा जिससे कर्म आपके बनेंगे। दस बज के तीन मिनट के बाद चंद्रमा चले जाएंगे मीन राशि में और बृहस्पति के ही नक्षत्र में रहेंगे, तो समय काफी अच्छा रहेगा। ग्यारह बज के एक मिनट से लेके बारह बज के पच्चीस मिनट तक का समय आपके लिए बहुत ही अच्छा समय रहेगा। जमीन जायदाद से आपको काफी लाभ होंगे, संतान पक्ष से काफी लाभ होगा, संतान के अच्छे अच्छे समाचार सुनने को आपको मिल सकते हैं। ये समय जमीन जायदाद के डील करने का भी समय है, हर काम को निपटने का समय है। पराक्रम भी आपका काफी बढ़ा हुआ रहेगा आज के दिन। बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर तीन बज के अंठावन मिनट तक का समय खर्च का समय है। बिना मतलब के खर्च होंगे, कर्ज लेके भी खर्च करने की नौबत आ सकती है। राहु बैठे हुए हैं आपके बारहवें भाव में, राहु भी सूर्य के नक्षत्र में है, सूर्य आपके अष्टम में बैठे हुए हैं। विदेश से लाभ होने की संभावनाएं हैं, लेकिन जो व्यक्ति सरकारी नौकरी करते हैं उन्हें काफी तकलीफ का सामना करना पड़ सकता है, उच्चाधिकारियों से काफी डांट फटकार लग सकता है। और जो अनैतिक काम करते हैं सरकारी कर्मचारी, उनको जेल जाने का भी समय है। बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर तीन बज के अंठावन मिनट तक का समय। तीन बज के अंठावन मिनट संध्या के बाद चंद्रमा चले जाएंगे शनि के नक्षत्र में और शनि भी आपके अष्टम में बैठे हुए हैं। शनि आपके भाग भाव के स्वामी हैं, शनि आपके अष्टम भाव के ही स्वामी हैं, तो समय थोड़ा फिर अच्छा नहीं है। वाहन चलाने में सावधानी बरतें, किसी तरह का छोटा मोटा घटना दुर्घटना हो सकता है। पैर में आपके दर्द रह सकता है, ज्वाइंट पेन हो सकते हैं आपको, सरकारी काम से नुकसान हो सकता है आपको। तो ये समय कहीं से भी अच्छा नहीं है। सात बज के पैंतालीस मिनट संध्या से लेकर रात्रि नौ बजे तक का समय, ये समय केवल ख्याली पुलाव बनाने का समय है। लेकिन इस ख्याली पुलाव में भी आप अच्छे अच्छे डिसीजन को इंप्लीमेंट कर सकते हैं। बुध अष्टम में जरूर बैठे हुए हैं, लेकिन सूर्य के साथ बैठ के बुध काफी पावरफुल हो गए हैं और शोध के काम करने वाले को काफी लाभ मिलेगा। जनरल व्यक्ति भी अगर कोई अपने प्रोग्राम्स बनाते हैं, बिजनेस के बनाते हैं, पढ़ने के बनाते हैं, तो उसमें भी उनको काफी लाभ मिलेगा। तो ये समय बुरा नहीं है, लेकिन आज का दिन बहुत अच्छा दिन नहीं है। हनुमान चालीसा का ही पाठ करें और साथ में बजरंग बाण का जरूर पाठ करें।
काफी लाभ होगा, दिन आपका शुभ हो। कर्क राशि, चंद्रदेव आपके बैठे हुए हैं अष्टम भाव में, कुंभ राशि में, और दस बज के तीन मिनट के बाद चले जाएंगे मीन राशि में। सूर्य बुध सप्तम स्थान में बैठकर काफी आपको पराक्रमी बना रहे हैं, काफी बुद्धिमान बना रहे हैं, व्यापार में काफी लाभ दे रहे हैं। mangal शुक्र आपके छठे स्थान में बैठकर शत्रुओं का बड़ा ही समन कर रहे हैं, लेकिन फालतू फालतू खर्च करा रहे हैं। केतु पंचम स्थान में बैठकर संतान पक्ष से आपको निराशा दे रहे हैं। गोचर में भी काल सर्प योग लगा हुआ है, तो ध्यान देंगे थोड़ा। नौ बज के तैतीस मिनट से लेके ग्यारह बज के एक मिनट तक का समय आपके लिए कहीं से भी अच्छा समय नहीं है। संयम से काम लें। ग्यारह बज के एक मिनट से लेके बारह बज के पच्चीस मिनट तक का समय जमीन जायदाद से फायदा होने का समय है, कोर्ट कचहरी में विजयी होने का समय है, लेकिन व्यापार में आपको बहुत ज़्यादा फायदा नहीं होगा। हालांकि पराक्रम आपका कर्म के क्षेत्र में बढ़े हुए रहेंगे, लेकिन इनकम के सोर्स कम रहेंगे और खर्च की अधिकता रहेगी। बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर तीन बज के अंठावन मिनट तक का समय बहुत ही शानदार समय है। शेयर सट्टा लॉटरी से काफी फायदा होने वाला है आपको। हर बिगड़े काम बनने वाले हैं, डूबे हुए पैसे वापस होने वाले हैं आपके। तीन बज के अंठावन मिनट के बाद चंद्रमा चले जाएंगे उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में, जिसके स्वामी शनि देव हैं, और चंद्रमा मीन राशि में ही रहेंगे। तो तीन बज के अंठावन मिनट के बाद दाम्पत्य जीवन से थोड़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। पार्टनरशिप का जो व्यापार है उसमें थोड़ी बहुत प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। आय की स्थिति शिथिल हो जाएगी। सात बज के पैंतालीस मिनट रात्रि से लेकर रात्रि नौ बजे तक का समय थोड़े अच्छे समाचार सुनने को मिल सकते हैं। जीवन साथी से भी समझौता हो सकता है और पार्टनर से भी समझौता हो सकता है, कुछ फायदा हो सकते हैं। कुल मिलाकर दिन आज बहुत अच्छा नहीं है। आज के दिन आप शिवालय जाएं, शिवलिंग पर दूध दही मध चढ़ावें, उजला तिल भी चढ़ावें और वहीं बैठकर जाप करें। विदेही देवी कल्याणम विदेही परमाश्रियम रूपम देही जयम देही यशो देही दिशो जही तथा गायत्री मंत्र का एक सौ आठ बार आप जाप करें, काफी लाभ होगा आपको। दिन आपका शुभ हो। सिंह राशि, चंद्रदेव बैठे हुए हैं कुंभ राशि में, जो आपके सप्तम भाव की राशि है, और दस बज के तीन मिनट तक ही वहां रहेंगे। सुबह दस बज के तीन मिनट के बाद चंद्रमा चले आवेंगे मीन राशि में, जो आपके अष्टम भाव की राशि है। ऐसे में दस बज के तीन मिनट के बाद किसी भी तरह का यात्रा करना उचित नहीं होगा। मानसिक स्थिति भी थोड़ी तनावपूर्ण रहेंगी आपके। चंद्रमा हालांकि बृहस्पति के नक्षत्र में है, जीवन साथी से भी काफी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है आपको। पार्टनरशिप के व्यापार में भी काफी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। ग्यारह बज के एक मिनट से लेकर बारह बज के पच्चीस मिनट तक का समय संतान पक्ष से लाभ का समय है। संतान से अच्छे समाचार सुनने को मिलेंगे। बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर तीन बज के अंठावन मिनट तक का समय सरकारी नौकरी करने वाले ध्यान रखेंगे आप, कहीं ना कहीं से आपको कुछ प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। जो व्यक्ति अनैतिक काम करते हैं सरकारी नौकरी में रहकर, उन्हें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। उच्चाधिकारी आपसे अप्रसन्न रह सकते हैं। तो विशेष करके बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर तीन बज के अंठावन मिनट तक सरकारी नौकरी करने वाले थोड़ा ध्यान रखेंगे। जो व्यक्ति डॉक्टर हैं, जो व्यक्ति इंजीनियर हैं, उनके काम में आज बढ़ोतरी होगी। बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर तीन बज के अंठावन मिनट तक के समय में, तीन बज के अंठावन मिनट पी एम से three fifty eight P M से चंद्रदेव चले जाएंगे शनि के नक्षत्र में, और शनि आपके छठे स्थान में बैठे हुए हैं। बहुत सारे कर्ज से आपको मुक्ति मिलेगी। कर्ज आज के दिन चुकाएंगे आप, तो कर्ज चुकाना भी अच्छे समय का द्योतक है। अगर आप आसानी से किसी के कर्ज को चुकाते हैं तो मानसिक शांति मिलेगी। लेकिन चंद्रमा आपके अष्टम में बैठे हुए हैं तो मानसिक शांति का समय कम ही है। जीवन साथी से तकरार और भी बढ़ेगा। तीन बज के अंठावन मिनट से लेकर सात बज के पैंतालीस मिनट तक ये समय शत्रुओं पर विजय का समय है, लोगों के कर्ज चुकाने का समय है और आत्मचिंतन का समय है। आप आत्मचिंतन करेंगे कि आप क्या सही कर रहे हैं, क्या गलत कर रहे हैं। तो कुल मिलाकर सिंह राशि वाले, समय आज आपका बहुत अच्छा नहीं है। सूरज को जल चढ़ाना ना भूलें और आज के दिन विशेष करके थोड़ा सा जल में दूध मिला दें और थोड़ा सा हल्दी मिला दें।
और ओम घृणीय सूर्याय नमः, ओम घृणीय सूर्याय नमः, ओम घृणीय सूर्याय नमः का जाप करते हुए सूर्य को जल चढ़ावें और अपने पूजा स्थल पर बैठकर एक सौ आठ बार गायत्री मंत्र का जाप करें, काफी लाभ होगा। दिन आपका शुभ हो। कन्या राशि, चंद्रदेव आपके छठे स्थान में बैठे हुए हैं कुंभ राशि में, और दस बज के तीन मिनट के बाद सुबह चंद्रमा चले जाएंगे आपके मीन राशि में, जो आपके सप्तम भाव की राशि है। काम धाम की अच्छी स्थिति रहेगी, भाग दौड़ की स्थिति थोड़ा ज्यादा हो सकती है। जो व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में काफी लाभ हो सकता है। चंद्रमा बृहस्पति के ही नक्षत्र में है, अब बृहस्पति आपके छठे में बैठे हुए हैं। ऐसे में कर्ज लेने की नौबत आ सकती है। कर्ज लेके अपने व्यवसाय को आप काफी लाभ में ला सकते हैं, तो कर्ज लेने का समय है। ग्यारह बज के एक मिनट से लेकर बारह बज के पच्चीस मिनट तक का समय अच्छा समय है आपका, खास करके उन व्यक्तियों के लिए काफी अच्छा है जो नेतागिरी करते हैं, लीडर हैं, जो इलेक्शन लड़ रहे हैं। आज के दिन आप अपने क्षेत्र में जाएंगे तो काफी उत्साहित रहेंगे, वहां के जनता से आपको काफी मान सम्मान मिलेगा। बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर तीन बज के अंठावन मिनट तक का समय, ये समय थोड़ा सा आपके लिए अच्छा नहीं है, भाग्य साथ नहीं देगा आपका। हालांकि जो व्यक्ति, जो बच्चे, जो युवा, जो स्टूडेंट हायर एजुकेशन में जाना चाहते हैं, अच्छे इंस्टीट्यूशन में जाना चाहते हैं, उनको काफ़ी सफलता मिलेगी उनके काम की। एडमिशन उनका अच्छे जगह होगा। जो विदेश जाना चाहते हैं, इस समय विदेश जाने का भी स्थिति उनका प्रबल है। बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर तीन बज के अंठावन मिनट पी एम तक। तीन बज के अंठावन मिनट के बाद चंद्रमा चले जाएंगे शनि के नक्षत्र में। शनि आपके पंचम स्थान में बैठे हुए हैं, सूर्य भी पंचम स्थान में बैठे हुए हैं, बुध भी पंचम स्थान में बैठे हुए हैं। तो संतान पक्ष आपका काफी प्रबल रहेगा, आय की स्थिति काफी अच्छी रहेगी, हर बिगड़े हुए काम आपके बनेंगे। जो व्यक्ति शोध करते हैं उनके के लिए बड़ा ही सुंदर समय होगा। सात बज के पैंतालीस मिनट से लेकर रात्रि नौ बजे तक समय काफी अच्छा रहेगा। काफी बुद्धिमत्ता का काम करेंगे, बुद्धि काफी तेज रहेंगे आपके। कुल मिलाकर दिन आज आपका बहुत ही शानदार है। आज के दिन आप दुर्गा सप्तशती के इस मंत्र का जाप करें। या देवी सर्वभूतेषु बुद्धि रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः।
काफी पावरफुल मंत्र है। इस मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें, काफी लाभ होगा, दिन आपका शुभ हो। तुला राशि, चंद्रदेव आपके पंचम में बैठे हुए हैं कुंभ राशि में, और दस बज के तीन मिनट के बाद चले जाएंगे मीन राशि में, जो आपके छठे भाव की राशि है। काम धाम की अधिकता रहेगी, काम धाम के बारे में काफी सोचेंगे आप। चंद्रमा बृहस्पति के ही नक्षत्र में है, बृहस्पति पंचम में बैठे हुए हैं। संतान से थोड़ी सी, संतान के स्वास्थ्य से थोड़ी परेशानी हो सकती है आपको, लेकिन सूर्य, बुध और shani तीनों बैठे हुए हैं चतुर्थ स्थान पर। तो जो व्यक्ति नेता हैं, जो इलेक्शन लड़ रहे हैं, उनके के लिए समय काफी शानदार है। अपने क्षेत्र में उनको काफी वाहवाही मिलेगी, काफी मान सम्मान मिलेगा। लेकिन जो व्यक्ति हृदय रोगी हैं वो सावधान रहेंगे आज के दिन। सूर्य बैठे हुए हैं चतुर्थ स्थान पर, सूर्य आपकी kundli में चंद्रमा के ही नक्षत्र में है, चंद्रमा बैठे हुए हैं छठे में, जो रोग भाव भी है, हॉस्पिटल तक ले जाने की नौबत आपको ला सकता है। ग्यारह बज के एक मिनट से लेकर बारह बज के पच्चीस मिनट तक का समय खास करके हृदय रोगियों के लिए बहुत अच्छा समय नहीं है, लेकिन पराक्रम आपका काफी बढ़ा हुआ रहेगा, भाग्य काफी बढ़ा हुआ रहेगा, महिलाओं से भी काफी लाभ मिलने की संभावना है। जो व्यक्ति जमीन जायदाद का काम करते हैं काफी लाभ मिलेगा। जो व्यक्ति पुलिस सेवा में है काफी लाभ मिलेगा। जो व्यक्ति सर्जन है, डॉक्टर हैं, दवा का काम करते हैं, उनके के लिए एक शानदार दिन है। जो नेता हैं उनके के लिए भी शानदार समय है। बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर तीन बज के अंठावन मिनट तक का समय, ये समय कहीं से भी आपके लिए अच्छा नहीं है। इस समय में भूल कर भी आप शेयर सट्टा लॉटरी ना करें। हालांकि बृहस्पति और राहु जुट रहे हैं इस समय में। बृहस्पति आपके शेयर सट्टा लॉटरी भाव में ही बैठे हुए हैं, बृहस्पति भी राहु के नक्षत्र में है और राहु अष्टम में बैठे हुए हैं। अचानक धन योग का समय बन रहा है आपका बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर तीन बज के अंठावन मिनट तक। और राहु भी सूर्य के नक्षत्र में, सूर्य चतुर्थ में बैठे हुए हैं, तो शेयर सट्टा से लाभ की स्थिति बन रही है, लेकिन शेयर सट्टा का तो मालिक भगवान ही है। लाभ की स्थिति बनती है, लेकिन थोड़ा सावधानी रखेंगे, सोच समझ के अगर काम कर सकते हैं तो करें, वरना शेयर सट्टा से दूर रहें।
तीन बज के अंठावन मिनट के बाद चंद्रमा चले जाएंगे शनि के नक्षत्र में, और शनि भी आपके चतुर्थ स्थान में बैठे हुए हैं, अपने घर में बैठे हुए हैं, कर्म का भाव को देख रहे हैं। सूर्य भी आपके कर्म भाव टेंथ स्थान को देख रहे हैं, बुध भी आपके टेंथ स्थान को देख रहे हैं। काम धाम की स्थिति काफी प्रबल रहेगी आपकी। जम के काम करेंगे, हर काम से आपको फायदा होगा। तीन बज के अंठावन मिनट से लेकर सात बज के पैंतालीस मिनट का समय आपके लिए, ये भी समय आपके लिए काफी अच्छा है। काम की गति थोड़ी स्लो होगी, लेकिन जो होगी सब फिट होगी और सब हिट होगी। सात बज के पैंतालीस मिनट से लेकर रात्रि नौ बजे तक का समय भी आपके लिए बहुत ही शानदार समय है। बुद्धि काफी शार्प रहेगा, हर काम बुद्धि से करेंगे। विशेष करके जो पत्रकार हैं, जो इंटरनेट के माध्यम से काम करते हैं, संचार माध्यम से काम करते हैं, जो टीचर हैं, किसी भी तरह का व्यवसाय करते हैं, समय काफी अच्छा रहेगा। शुक्रवार का दिन है। आज के दिन आप शुक्र के ही मंत्रों का जाप करें। ओम द्राम द्रीम द्रौम सह शुक्राय नमः, ओम द्राम द्रीम द्रौम सह शुक्राय नमः। काफी लाभ होगा, दिन आपका शुभ हो। वृश्चिक राशि, चंद्रदेव आपके चतुर्थ स्थान में बैठे हुए हैं दस बज के तीन मिनट सुबह तक, तो दस बज के तीन मिनट तक किसी भी तरह की यात्रा पर न जाएं। दस बज के तीन मिनट के बाद चंद्रमा चले जाएंगे आपके मीन राशि में, जो आपके पंचम भाव की राशि है। दस बज के तीन मिनट के बाद किसी भी तरह का यात्रा करें, किसी भी तरह का कोई दिक्कत नहीं है, लाभ होगा यात्रा से आपको। चंद्रमा बृहस्पति के ही नक्षत्र में है। बृहस्पति आपकी kundli में पंचम स्थान के स्वामी हैं, बृहस्पति आपकी kundli में धन स्थान के स्वामी हैं। समय काफी अच्छा है आपका। ग्यारह बज के एक मिनट से लेकर बारह बज के पच्चीस मिनट तक का समय काफी शानदार है। हर तरह के काम से सफलता मिलेगी, विशेष करके शेयर सट्टा लॉटरी से काफी सफलता मिलने का चांसेस बनता है आपका। जमीन के कारोबार से काफी सफलता मिलने का चांस बनता है, काफी फायदा होने का चांस बनता है आपका। स्त्री पक्ष से भी काफी फायदा होने का चांस बन, बनता है। जो व्यक्ति सिंगिंग का काम करते हैं, जो व्यक्ति फिल्मों में काम करते हैं, जो व्यक्ति म्यूजिशियन है, बेहतरीन समय है आपके लिए। काम को अंजाम दे और सफलता प्राप्त करे, बिना काम के कुछ भी होने वाला नहीं है। ग्यारह बज के एक मिनट से लेकर बारह बज के पच्चीस मिनट तक का समय आपके लिए बेहतरीन समय है, सबसे बेहतर समय है आपके लिए। लेकिन थोड़ा सा वाणी में तलखी रहेगी, वाणी में कठोरता रहेगी, तो वाणी की तलखी को थोड़ा दूर करें आप।
थोड़ा मीठा बोलेंगे तो ज्यादा फायदा होगा आपको। बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर तीन बज के अंठावन मिनट तक का समय व्यापार से काफी फायदा होने का समय है। पूरे पराक्रम से आप व्यापार करेंगे, पराक्रम में कोई कमी नहीं होगी आपकी। भाग्य भी उसे ही साथ देगा। हर बिजनेस से आपको लाभ होने की संभावना है। जो डॉक्टर हैं, जो इंजीनियर हैं, जो विशेष करके संचार माध्यम से काम करते हैं, उन्हें लाभ ही लाभ है। तीन बज के अंठावन मिनट के बाद चंद्रमा चले जाएंगे शनि के नक्षत्र में। शनि आपके तृतीय स्थान में बैठे हुए हैं, भाग्य स्थान को देख रहे हैं। शनि भी चंद्रमा के ही नक्षत्र में है। पराक्रम से काफी काम होगा। संतान पक्ष को विदेश जाने की संभावनाएं बनेगी। संतान पक्ष से काफी लाभ होगा। संचार माध्यम से काफी लाभ होगा। पत्रकारों को काफी लाभ होगा। नए नए स्टोरी खोज लेंगे। तीन बज के अंठावन मिनट के बाद चंद्रमा चले जाएंगे शनि के नक्षत्र में। शनि आपके kundli में भी तीसरे स्थान में बैठे हुए हैं, काफी अच्छा रिजल्ट दे रहे हैं। शनि भी चंद्रमा के ही नक्षत्र में है। आज का दिन हर तरह से आपके लिए बेहतरीन दिन है। सात बज के पैंतालीस मिनट रात्रि से लेकर रात्रि नौ बजे तक भी बेहतरीन दिन है। आपका भाग्य काफी साथ देगा। आज के दिन आप उजला गाय को लोहे की बाल्टी से एक बाल्टी पानी पिलावें और शुक्र के ही मंत्रों का जाप करें। ओम द्राम द्रीम द्रौम सह शुक्राय नमः। ओम द्राम द्रीम द्रौम सह शुक्राय नमः। काफी लाभ होगा, दिन आपका शुभ हो। धनु राशि, चंद्रदेव बैठे हुए आपके तीसरे भाव में बृहस्पति के साथ कुंभ राशि में, और दस बज के तीन मिनट के बाद आप आ जाएंगे चतुर्थ स्थान पर। किसी भी तरह का यात्रा दस बज के तीन मिनट के बाद आपको नहीं करनी है, यात्रा से काफी परेशानी होगी। सूर्य, शनि और बुध आपके द्वितीय स्थान में बैठे हुए हैं। धन धान में काफी लाभ हो रहा है आपका। चंद्रमा भी बृहस्पति के नक्षत्र में, बृहस्पति तीसरे स्थान में है और बृहस्पति आपके सप्तम स्थान को देख के व्यवसाय को काफी लाभ पहुंचा रहे हैं। बृहस्पति सप्तमी दृष्टि से आपके भाग भाव को देख रहे हैं, काफी लाभ पहुंचा रहे हैं, भाग को काफी प्रबल कर रहे हैं। बृहस्पति नौवीं दृष्टि से आपके एकादश को देख रहे हैं, आय को प्रबल कर रहे हैं। और क्या चाहिए। ग्यारह बज के एक मिनट से लेकर बारह बज के पच्चीस मिनट तक का समय बहुत ही शानदार है। हर काम में सफलता मिलेगी, लेकिन गुस्सा नहीं करना है। लग्न में राशि पे बृहस्पति बैठे हुए हैं, बहुत ही अच्छा समय है, लेकिन गुस्सा करेंगे तो हर काम बिगड़ सकता है। बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर तीन बज के अंठावन मिनट तक का भी समय काफी शानदार समय है आपका।
हर तरफ से लाभ होगा। कर्ज भी मिल सकता है, बैंकों से भी कर्ज मिल सकता है। जो व्यक्ति प्रशासन में है उनको भी काफी लाभ मिल सकता है, उनका ट्रांसफर पोस्टिंग हो सकता है। हर तरफ से लाभ है, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। धनु राशि वाले तीन बज के अंठावन मिनट के बाद चंद्रदेव चले जाएंगे शनि देव के नक्षत्र में, और शनि भी आपके धन भाव में बैठे हुए हैं, सूर्य के साथ बैठे हुए हैं, बुध के साथ बैठे हुए हैं। धन धान की वृद्धि ही करेंगे तीन बज के अंठावन मिनट के बाद। जो आदमी किताबों का धंधा करते हैं, जो आदमी स्कूल का धंधा करते हैं, जो व्यक्ति बैंकिंग में है, फाइनेंस सर्विस में है, दिन उनका शानदार है। हर तरफ से आपको लाभ होने की संभावनाएं हैं, लेकिन गर्दन में थोड़ा दर्द रह सकता है आपका, आंखों में थोड़ा प्रॉब्लम रह सकता है। तो गर्दन के दर्द और आंखों के प्रॉब्लम के कारण किसी डॉक्टर से मिलें आप। सात बज के पैंतालीस मिनट से लेकर रात्रि नौ बजे तक का भी समय आपके लिए बहुत ही शानदार है। कुल मिलाकर धनु राशि वाले दिन आज आपका बहुत ही अच्छा है। आज के दिन बृहस्पति के मंत्रों का जाप करें और तीन बार हनुमान चालीसा का पाठ करें। ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुरुवे नमः, ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुरुवे नमः, और हनुमान चालीसा का तीन बार पाठ करें, काफी लाभ होगा, दिन आपका शुभ हो। मकर राशि, चंद्रदेव आपके द्वितीय स्थान में बैठे हुए हैं बृहस्पति के साथ कुंभ राशि में, और दस बज के तीन मिनट के बाद चले आवेंगे मीन राशि में, जो आपके तृतीय स्थान है। चंद्रमा बृहस्पति के ही नक्षत्र में रहेंगे। बृहस्पति आपके धन भाव में बैठे हुए हैं, बृहस्पति आपके व्यय स्थान के स्वामी हैं और बृहस्पति देव आपके पराक्रम स्थान के स्वामी हैं। व्यय की अधिकता रहेगी, काफी अधिकता व्यय की रहेगी। मान सम्मान हालांकि मिलता रहेगा, धन बढ़ता रहेगा, पैतृक संपत्ति बढ़ता रहेगा, लेकिन पैतृक संपत्ति भी बेच के आप व्यय कर सकते हैं, चाहे कहीं ना कहीं इन्वेस्ट कर सकते हैं। ग्यारह बज के एक मिनट से लेकर बारह बज के पच्चीस मिनट तक का समय खर्च ही खर्च का समय है। आपके हर गलत, कोई भी गलत काम कर देंगे तो कोर्ट कचहरी मुकदमा हो जाएगा आपको। तो कोई भी काम करने के पहले आप सोच लें कि कोई भी गलत काम नहीं करना है, वरना कोर्ट कचहरी होना तय है। बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर तीन बज के अंठावन मिनट संध्या three fifty eight P M तक, बारह पच्चीस पी एम से लेकर three fifty eight P M तक संतान पक्ष से काफी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। संतान आपसे विद्रोह कर, कर सकते हैं और आप में काफी गुस्सा का भाव रहेगा। शांत रहेंगे लेकिन काफी गुस्सा का भाव रहेगा, काफी अभिमानी होकर रहेंगे अभी आप। तो थोड़ा सा अपने आप में सुधार लावें। तीन बज के अंठावन मिनट के बाद चंद्रदेव चले जाएंगे शनि के नक्षत्र में, और शनि आपके kundli में भी राशि पे बैठे हुए हैं आपके, shani ki sade sati चल रही है और शनि भी चंद्रमा के ही नक्षत्र में, चंद्रमा तृतीय स्थान में बैठे हुए हैं। यात्रा का प्रोग्राम बन सकता है और काफी आलसी नजर आएंगे आप आज, काफी आलस आप में घेरे हुए रहेगा। तीन बज के अंठावन मिनट से लेकर सात बज के पैंतालीस मिनट तक भी काफी आलसी रहेंगे आप। भाग दौड़ करेंगे लेकिन मन में कोई उत्साह नहीं रहेगा आपके, उत्साह विहीन रहेंगे आप। सात बज के पैंतालीस मिनट पी एम से लेकर रात्रि नौ बजे तक का समय थोड़ा अच्छा समय है। व्यवसाय से लाभ होगा, बुद्धि भी खुलेगा आपका। शुक्रवार का दिन है, shani ki sade sati भी आपको चल रही है। आज के दिन गुप्त सप्तशती का पाठ करें आप या शुक्र के मंत्रों का जाप करें। ओम द्राम द्रीम द्रौम स शुक्राय नमः, ओम द्राम द्रीम द्रौम स शुक्राय नमः। तथा दुर्गा सप्तशती के इस मंत्र का जाप करें। सर्वाबाधा प्रशन्यम त्रिलोक सकलेश्वरी हेम एम तेम कार्यम अश्वत बैरी विनाशनम। सर्वाबाधा प्रशन्यम त्रिलोक सकलेश्वरी एम एम तेम कार्यम अश्वत बैरी विनाशनम। काफी लाभ होगा, दिन आपका शुभ हो। कुंभ राशि, चंद्रदेव आप ही की राशि पर बैठे हुए हैं कुंभ राशि में और दस बज के तीन मिनट में चले जाएंगे मीन राशि में, जो आपके धन भाव की राशि है। तो आज के दिन धन का संग्रह आप काफी कर सकते हैं, धन में काफी संग्रह कर सकते हैं आप, जमा पूंजी में आप वृद्धि कर सकते हैं। चंद्रमा भी बृहस्पति के नक्षत्र में है, काफी धार्मिक रहेंगे आप, कोई भी गलत काम करने से हिचकेंगे आप। हालांकि बृहस्पति राहु के नक्षत्र में है और राहु चतुर्थ स्थान में बैठे हुए हैं, माता का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। ग्यारह बज के एक मिनट से लेकर बारह बज के पच्चीस मिनट तक का समय काफी मान सम्मान उत्थान का समय है, जमीन जायदाद से लाभ का समय है, मकान घर खरीदने का समय है, जीवन साथी से लाभ होने का समय है। लेकिन आपका ब्लड प्रेशर कुछ बढ़ा हुआ रह सकता है, तो थोड़ा ध्यान देंगे। बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर तीन बज के अंठावन मिनट तक का समय, ये भी समय आपके लिए अच्छा है। जो व्यक्ति इलेक्शन लड़ रहे हैं, जो व्यक्ति नेता हैं, उनके के लिए थोड़ा सा कठिन समय होगा। क्षेत्र में जाएंगे तो काफी उनको विरोध का सामना करना पड़ सकता है, तो नेताजी को थोड़ा सावधान रहना चाहिए अपने क्षेत्र में जाने के लिए। तीन बज के अंठावन मिनट के बाद चंद्रमा चले जाएंगे शनि के नक्षत्र में। शनि भी आपके बारहवें में बैठे हुए हैं, तो विदेश से काम करने वाले को काफी लाभ मिलेगा। जो व्यक्ति जुडिशियल सर्विस में है, हर काम सोच समझ के करें, हर आदेश का पारित करना सोच समझ के करें, विशेष करके तीन बज के अंठावन मिनट के बाद। हालांकि आपसे गलतियां नहीं होंगी, आपसे कोई गलतियां नहीं होंगी। लेकिन फिर भी तीन बज के अंठावन मिनट के बाद जब चंद्रमा चले चले जाएंगे उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में, तो पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र का सारा रिजल्ट्स आपको मिलने वाला है और अच्छा रिजल्ट्स मिलेगा। सात बज के पैंतालीस मिनट के बाद स्वास्थ्य पर थोड़ा ध्यान दें, संतान के भी स्वास्थ्य पर ध्यान दें। समय बहुत अच्छा नहीं है, खर्च की अधिकता रहेगी, तो संतान के स्वास्थ्य पर भी विशेष ध्यान दें। दिन बहुत बुरा नहीं है आपका। आज के दिन शनि के ही मंत्रों का जाप करें। ओम प्राम प्रीम प्रौम सह शनिचराय नमः, ओम प्राम प्रीम प्रौम सह शनिचराय नमः, या दुर्गा सप्तशती के इस मंत्रों का कम से कम एक सौ आठ बार जाप करें। शरणागत दीनार्थ परित्राण परायणे सर्वशार्ति हरे देवी नारायणी नमस्तुते। शरणागत दीनार्थ परित्राण परायणे सर्वशार्ति हरे देवी नारायणी नमस्तुते। आप इस मंत्र का जाप करें, बहुत सारे संकट आपको छुएंगे भी नहीं, काफी दूर निकल जाएंगे। तो दिन आपका शुभ हो। मीन राशि, दस बज के तीन मिनट तक चंद्रमा आपके रहेंगे कुंभ राशि में, जो आपके kundli में बारहवें भाव की राशि है। दस बज के तीन मिनट के बाद चंद्रमा चले आवेंगे आप ही की राशि पर और बृहस्पति के नक्षत्र में रहेंगे। बृहस्पति भी बारहवें में बैठे हुए हैं। सर जी स्वास्थ्य पे तो ध्यान दें, स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहने की स्थिति नहीं है, पानी से दूर रहें, फेफड़े में प्रॉब्लम हो सकता है, सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। ऐसे आय के साधन आपके काफ़ी अच्छे होंगे। शनि, सूर्य और बुध आपके आय भाव में बैठे हुए हैं, जो आपको काफ़ी सफलता दिला रहे हैं, लेकिन स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दें। ग्यारह बज के एक मिनट से लेकर बारह बज के पच्चीस मिनट तक का समय कर्म के क्षेत्र के लिए अच्छा समय है। चारों तरफ से लाभ मिलने का समय है, जमीन जायदाद से लाभ मिलने का समय है। रियल एस्टेट में जो काम करते हैं, बिल्डिंग बनाते हैं, उनको काफ़ी लाभ मिलेगा। बारह बज के पच्चीस मिनट से लेकर तीन बज के अंठावन मिनट तक का समय यात्रा का समय है और यात्रा से भी आपको लाभ मिलेगा। पराक्रम आपका काफी बढ़ा हुआ रहेगा। सरकारी सेवा से भी लाभ मिलेगा। जो व्यक्ति सरकारी नौकरी करते हैं उनका ट्रांसफर पोस्टिंग हो सकता है, उनको काफी लाभ मिल सकता है, उनको काफी प्रशंसा मिल सकती है। तीन बज के अंठावन मिनट के बाद चंद्रदेव चले जाएंगे शनि के नक्षत्र में। शनि भी आपके आय भाव में बैठे हुए हैं, शनि भी चंद्रमा के नक्षत्र में है और चंद्रमा आपके राशि में बैठे हुए हैं, तो बहुत ही सुंदर समय है। लेकिन सोने का समय नहीं है, आलस का समय नहीं है, कर्म का समय है। कर्म कश ग्रह है शनि, कर्म जितना करेंगे इनकम उतना ही होगा। समय अच्छा है आपका।
सात बज के पैंतालीस मिनट से लेकर रात्रि नौ बजे तक का भी समय काफी अच्छा है। काफी बुद्धिमानी से काम करेंगे, हर काम सफल होगा आपका। तो मीन राशि वाले, समय आपका बुरा नहीं है, लेकिन स्वास्थ्य के लिए समय आपका काफी बुरा है। स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दें। आज के दिन दुर्गा सप्तशती के इस मंत्र का जाप करें। शर्वाबाधा प्रशन्यम त्रिलोक सकलेश्वरी एम एम तेम कार्यम अश्वत बैरी विनाशनम। शर्वाबाधा प्रशन्यम त्रिलोक सकलेश्वरी एम एम तेम कार्यम अश्वत बैरी विनाशनम। विदेही देवी कल्याणम विदेही परमाश्रियम रूपम देहि जयम देहि यशो देहि दिशो जय। विदेही देवी कल्याणम विदेही परमाश्रियम रूपम देहि जयम देहि यशो देहि दिशो जय। काफी लाभ होगा, दिन आपका शुभ हो। राशिफल के श्रृंखला में इतना ही। आप मेरे चैनल नक्षत्रवाणी को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार।